सो हेलो गाइस, मैं हूं Soumyajit और स्वागत है मेरे और एक नए वीडियो पर। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं Mahindra Scorpio Classic का जो एकदम top of the line variant आता है, ठीक है, जो है इसका S11, उस वेरिएंट का एक डिटेल्ड वॉक अराउंड रिव्यू और आपको इसमें क्या क्या फीचर्स कंपनी ऑफर करता है। सो गाइस, आपको महिंद्रा स्कॉर्पियो S11 में, ठीक है, यहाँ पर आपको मिलता है टोटल 2 वेरिएंट। एक है इसका S, ठीक है, जो है एकदम बेस, और आपको ये मिलता है इसका S11 variant. सो अभी हम लोग पहले इसके की से स्टार्ट कर लेते हैं। सो आपको यहाँ पर कुछ ऐसे दो कीज आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। एक की में आपको लॉक अनलॉक एंड और आपको इसका जो सर्च बटन है, ठीक है, वो आपको मिल जाता है। और आपको पीछे में यहाँ पर न्यू महिंद्रा का जो लोगो है, ठीक है, वो आपको दिया गया है। और आपको यहाँ पर एक नॉर्मल जो फ्लिप की मिलता है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर दिया गया है। सो गाइस, तो अभी हम लोग पहले इसके फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट कर लेते हैं। सो आपको फ्रंट में यहाँ पर डुअल चैम्बर सिंगल प्रोजेक्टर और आपको single reflector based halogen headlamps आपको दिया गया है। और आपको ऊपर में यहाँ पर इसका जो LED eyebrows है, ठीक है, वो आपको मिल जाता है। और आपको यहाँ पर साइड टर्न इंडिकेटर आपको यहाँ पर दिया गया है। और आपको नीचे में यहाँ पर एक व्हाइट DRL मिल जाता है और आपको यहाँ पर फ्रंट फॉग लाइट। और ये है एकदम पूरा स्कॉर्पियो क्लासिक S11 का फ्रंट प्रोफाइल से लुक। आप इसका फ्रंट बम्पर देख ही सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको एकदम पूरा बॉडी कलर तो मिलता ही है, उसके साथ साथ आपको नीचे में यहाँ पर सैटन सिल्वर फिनिश का जो एक जो फिनिश है, ठीक है, वो आपको मिल जाता है। और ये है फ्रंट ग्रिल का लुक, ठीक है। यहाँ पर आपको 6 स्लॉट क्रोम फिनिशिंग में आपको इसका फ्रंट ग्रिल मिल जाता है। और आपको बीच में यहाँ पर महिंद्रा का जो लोगो है, ठीक है, वो आपको दिया गया है। और ये है इसका फ्रंट बोनट, ठीक है। यहाँ पर आपको एकदम पूरा क्रीज लाइंस मिल जाता है और आपको यहाँ पर एक बोनट स्कूप दिया गया है। और आपको यहाँ पर dual wiper with a single washer का जो सेटअप है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। और ये है एकदम पूरा स्कॉर्पियो क्लासिक S11 का फ्रंट प्रोफाइल से लुक। अभी मैं आपको इसका साइड प्रोफाइल से जो लुक है, ठीक है, वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो गाइस, ये है स्कॉर्पियो क्लासिक S11 का साइड प्रोफाइल से लुक। और आपको स्क्रीन में, ठीक है, इसमें आपको जो व्हील बेस मिलता है और आपको इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है, ठीक है, वो आपको स्क्रीन में शो हो रहा है। और साइड से आप एकदम पूरा लुक देख ही सकते हो। ये आपको एकदम पूरा फुल साइज SUV आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। सो अभी हम लोग पहले इसके व्हील से स्टार्ट कर लेते हैं। आपको यहाँ पर एकदम पूरा डायमंड कट में एलॉय व्हील्स मिल जाता है और आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स और आपको रेयर में कंपनी ने ड्रम ब्रेक्स ऑफर किया है। और इसका जो व्हील का जो साइज है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर मेंशन मिलता है, ठीक है। यहाँ पर आपको मिलता है 235/65 R17 inch में आपको यहाँ पर एलॉय व्हील्स दिया गया। और ये है एकदम पूरा इसका साइड प्रोफाइल से लुक। आपको यहाँ पर साइड फेंडर में, ठीक है, यहाँ पर आपको इसका साइड टर्न इंडिकेटर दिया गया है। इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल साइड ORVM पर आपको इसको ऐसे हाथ से, ठीक है, ऐसे आपको मैनुअल फोल्ड इसको करना पड़ेगा। और आपको यहाँ पर बॉडी कलर में डोर ओपनिंग हैंडल और आपको नीचे में यहाँ पर स्कॉर्पियो का एक जो लोगो है, ठीक है, वो आपको मिल जाता है। और आपको यहाँ पर थोड़ा सा सैटन, मतलब एक सैटन सिल्वर का जो फिनिश है हाँ वो आपको यहाँ पर मिल जाता है, साइड फुट स्टेप। और ये है एकदम पूरा साइड का जो लुक है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। और आपको ऊपर रूफ में आपको यहाँ पर एक एंटीना और आपको 2 रूफ रेल्स आपको यहाँ पर दिया गया है। और गाइस ये है एकदम पूरा स्कॉर्पियो क्लासिक S11 का साइड प्रोफाइल लुक, ठीक है। अभी मैं आपको इसका रेयर का जो लुक है, ठीक है, वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। और गाइस ये है स्कॉर्पियो क्लासिक का जो रेयर प्रोफाइल से लुक है, ठीक है, यहाँ पर आप देख ही सकते हो। और आपको यहाँ पर काफ़ी प्रीमियम लुक्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। ओवरऑल इसका जो लुक्स वगैरह है, ठीक है, वो आपको काफ़ी मस्कुलर मिल जाता है। और आपको उसके साथ साथ इसमें आपको प्रीमियम लुक्स भी कंपनी ने ऑफर किया है। अभी हम लोग इसके रेयर का जो टेल लाइट है, ठीक है, वहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। सो आपको यहाँ पर एकदम पूरा रेड लेंस में डी शेप का जो LED tail lights है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर मिल जाता है विथ साइड टर्न इंडिकेटर। और आपको नीचे में यहाँ पर इसका जो रिवर्स लाइट है वो आपको दिया गया है। और आपको यहाँ पर स्कॉर्पियो क्लासिक S11 का जो बैजिंग है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। नंबर प्लेट एप्लिक के ऊपर आपको यहाँ पर महिंद्रा का जो लोगो है वो दिया गया है। रेयर में आपको rear defogger with a rear wiper और आपको यहाँ पर हाई माउंटेड स्टॉप लाइट आपको यहाँ पर दिया गया है। और आपको ऊपर में यहाँ पर जो हाँ रेयर का जो स्पॉइलर है वो आपको मिल जाता है। और आपको यहाँ पर डोर ओपनिंग हैंडल आपको यहाँ पर मिल जाता है। रेयर बम्पर में यहाँ पर आपको 2 पॉइंट रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाता है, फुट स्टेप, 2 रेड रिफ्लेक्टर्स और आपको यहाँ पर टो हुक दिया गया है। और ये है एकदम पूरा स्कॉर्पियो क्लासिक S11 का रेयर प्रोफाइल लुक। सो अभी मैं आपको अंदर से, ठीक है, इसका जो लुक्स वगैरह है और आपको अंदर में क्या क्या फीचर्स कंपनी ऑफर करता है, सारे फीचर्स अभी मैं आपको एकदम पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। सो अभी पहले कार को अनलॉक कर लेते हैं। तो चलिए अभी कार अनलॉक हो चुका है और अभी मैं आपको इसका ड्राइवर साइड का जो डोर ट्रिम है, ठीक है, वो दिखा देता हूँ। सो ये है गाइस S11 classic का जो ड्राइवर साइड डोर ट्रिम है, ठीक है, उसका लुक। और आपको यहाँ पर ऑल 4 पावर विंडो के जो कंट्रोल्स है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर मिल जाता है, ग्रैब हैंडल, और आपको यहाँ पर ही इसका एकदम पूरा आर्मरेस्ट मिल जाता है। और आपको यहाँ पर थोड़ा सा सॉफ्ट टच दिया गया है, ग्लॉसी ब्लैक का फिनिश आपको यहाँ पर मिल जाता है। और आपको यहाँ पर डोर ओपनिंग हैंडल और आपको यहाँ पर स्पीकर का प्लेसमेंट दिया गया है। और आप यहाँ पर कुछ छोटा मोटा सामान वगैरह आप यहाँ पर इजीली कैरी कर पाओगे। और गाइस ये है स्कॉर्पियो क्लासिक S11 का एकदम पूरा डैशबोर्ड का लुक। सो अभी मैं कार के अंदर में बैठ के आपको सारे फीचर्स अभी मैं आपको एकदम पूरा डिटेल में समझा रहा हूँ। अभी मैं बैठ चुका हूँ Mahindra Scorpio classic S11 के अंदर और आप एकदम इसका पूरा डैशबोर्ड का जो लुक है वो आप देख ही सकते हो। यहाँ पर आपको एकदम पूरा डुअल टोन फिनिश में इसका जो डैशबोर्ड है वो आपको दिया गया है। सो अभी पहले कार को ऑन करते हैं, ठीक है, फिर मैं आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का जो लुक है, ठीक है, वो अभी मैं आपको दिखाया था। सो गाइस ये है स्कॉर्पियो क्लासिक का जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, ठीक है, यहाँ पर आपको RPM metre मिल जाता है और आपको यहाँ पर स्पीडोमीटर और आपको बीच में एक स्मॉल MID दिया गया है। स्कॉर्पियो क्लासिक का जो हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग है, ठीक है, उसका आप एकदम पूरा लुक देख ही सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको एकदम पूरा लेदर रैप में दिया गया है और आपको यहाँ पर जो ग्लॉसी ब्लैक जो फिनिश है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। और आपको यहाँ पर एकदम पूरा म्यूजिक सिस्टम का जो कंट्रोल्स है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर जो क्रूज कंट्रोल है, ठीक है, वो आपका जो कंट्रोल है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर दिया गया है।
क्रूज कंट्रोल आपको S11 में यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। और कुछ ये है हॉर्न साउंड, और आपको यहाँ पर सारे जो लाइट्स है, ठीक है, उसके कंट्रोल्स आपको यहाँ पर मिल जाता है। और आपको यहाँ पर फ्रंट एंड रियर वाइपर का जो कंट्रोल्स है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर दिया गया है। और आपको नीचे में, ठीक है, यहाँ पर भी कुछ कुछ जो कंट्रोल्स है वो आपको मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपको डिफॉगर का कंट्रोल, और आप यहाँ से फ्यूल लिड को ओपन कर पाओगे। और आपको यहाँ पर जो हेडलाइट लेवलर है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर दिया गया है। और आप यहाँ से ORVM को एडजस्ट कर पाओगे, ठीक है। और आपको यहाँ पर AC vent के ऊपर आपको यहाँ पर एकदम पूरा क्रोम फिनिशिंग दिया गया है। और आपको स्कॉर्पियो क्लासिक में, ठीक है, यहाँ पर आपको एंड्रॉयड म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपको नॉर्मल ब्लूटूथ वगैरह देखने के लिए मिल जाता है। और आप यहाँ पर देख ही सकते हो, ठीक है, स्कॉर्पियो क्लासिक S11 का एक वॉलपेपर टाइप आपको यहाँ पर मिल जाता है। और आपको S11 में एकदम पूरा ऑटोमेटिक, ठीक है, इसमें आपको एकदम पूरा ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दिया गया है। और आपको यहाँ पर थोड़ा सा वुडन फिनिशिंग मिल जाता है। और आपको इसमें जो 6 स्पीड अब मैनुअल ट्रांसमिशन है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर दिया गया है। अब मैनुअल हैंड ब्रेक, और आप यहाँ पर फ़ोन वगैरह रख पाओगे। टू कप होल्डर्स आपको यहाँ पर मिल जाता है। और आपको ऊपर में भी यहाँ पर एकदम पूरा ग्लोब बॉक्स के ऊपर में, ठीक है, आपको यहाँ पर एक ग्लॉसी ब्लैक का फिनिशिंग मिल जाता है। ग्लोब बॉक्स आपको यहाँ पर दिया गया है। और आपको यहाँ पर एक स्कॉर्पियो का एक बैजिंग टाइप आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। और ऊपर में आपको यहाँ पर rear view mirror, sunglass holder आपको यहाँ पर दिया गया है, sunshade for the driver, sunshade for the co passenger with a small vanity mirror. और ये है एकदम पूरा फ्रंट डैशबोर्ड का look of Mahindra Scorpio S11। अभी मैं आपको इसका सीट दिखाता हूँ। सो कुछ ये है स्कॉर्पियो S11 का सीट, ठीक है। यहाँ पर आपको एकदम पूरा ऑफ वाइट कलर में, ठीक है, मतलब ऑफ वाइट नहीं, ये असल में इसका जो बेज कलर है, ठीक है, उसमें आपको एकदम पूरा फैब्रिक सीट्स आपको दिया गया है। और ये है गाइस एकदम पूरा इसका फ्रंट डैशबोर्ड का लुक, ठीक है। अभी मैं आपको इसका जो सेकेंड रो और जो इसका थर्ड रो है, ठीक है, वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। गाइस अभी मैं आपको इसका जो रेयर का जो डोर है, ठीक है, वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो गाइस ये है इसका सेकेंड रो डोर, और आपको यहाँ पर कुछ ऐसा एकदम पूरा इसका डोर ट्रिम मिल जाता है। आपको यहाँ पर ग्रैब हैंडल मिल जाता है, ठीक है। और आपको यहाँ पर डोर ओपनिंग हैंडल, और आपको यहाँ पर एक ग्लॉसी ब्लैक का फिनिश फैब्रिक आपको यहाँ पर मिल जाता है, आर्मरेस्ट, और आपको यहाँ पर जो बॉटल होल्डर है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। और गाइस ये है स्कॉर्पियो क्लासिक का जो कैप्टन सीट वाला जो वेरिएंट है, ठीक है, वो अभी मेरे पास अवेलेबल है। और आपको यहाँ पर भी सेम वही फैब्रिक में आपको एकदम सीट्स आपको दिया गया है, ठीक, विथ अ रेयर आर्मरेस्ट आपको यहाँ पर मिल जाता है। और आपको यहाँ पर एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिया गया है। और ये है एकदम पूरा थर्ड रो का जो सीट है, ठीक है, और आपको यहाँ पर भी एकदम पूरा एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाता है। और आपको बीच में, ठीक है, यहाँ पर भी आपको आर्मरेस्ट दिया गया है। अभी मैं आपको इसका जो बूट है, ठीक है, वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो ये है इसका एकदम पूरा बूट। आपको यहाँ पर ठीक है। ये है एकदम पूरा इसका जो रियर बूट का जो डोर ट्रिम है और आपको यहाँ पर दो स्पीकर्स मिल जाता है। और ये है गाइस इसका जो बूट स्पेस, ठीक है। यहाँ पर आपको बूट स्पेस नहीं ही मिलता है। यहाँ पर छोटे मोटे जो बैग वगैरह है, ठीक है, वो आप यहाँ पर इजीली कैरी कर पाओगे। सो गाइस ये था स्कॉर्पियो क्लासिक S11 का एकदम पूरा एक्सटीरियर से लुक और आपको अंदर में क्या क्या फीचर्स कंपनी ऑफर करता है मैंने आपको एकदम पूरा डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। अभी गाइस मैं आपको इसका जो इंजन है, ठीक है, वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप यहाँ से फ्रंट बोनट को एक्सेस कर पाओगे। सो अभी हम लोग पहले इसके इंजन देखते हैं। सो इसमें आपको स्कॉर्पियो में एक चीज़ जो बढ़िया मिलता है, ठीक है, इसमें आपको हाइड्रोलिक स्टड्स मिल जाता है, आप एकदम पूरा देख ही सकते हो। और अभी मैं आपको इसका इंजन का जो स्पेक्स वगैरह है, ठीक है, वो अभी मैं आपको बता देता हूँ।
सो गाइस ये है महिंद्रा स्कॉर्पियो क्लासिक का 2.2 लीटर 4 cylinder MHawk diesel engine और आपको यहाँ पर 130 bhp का पावर एंड आपको 300 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। और आप इस इंजन से आराम से 14 टू 15 kmpl का माइलेज आप इससे आराम से निकाल पाओगे। और ये महिंद्रा का काफ़ी रिलायबल इंजन है, ठीक है, जो है MHawk series का इंजन है ये।
गाइस ये है एकदम पूरा एक detailed walk around review of the new Scorpio Classic S11। So guys, if you like this video then please subscribe my YouTube channel, like, share and comments. Thank you.